इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत दर्द और सूजन को दूर करने के लिए किया जाता है। इस प्रकार यह रूमिटॉइड अर्थराइटिस, एंकिलोजिंग स्पॉंडिलाइटिस और औस्टियो और सूजन को प्रभावी धंग से कम करता है। FOCSP टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधी के अनुसार ही लिया जाना चाहिए। पेट को बचाने के लिए भोजन या दूद के साथ लेना चाहिए। दवा को नियमित रूप से सही समय पर लेने से इसकी प्रभावकारिता बढ़ जाती जब तक आपका डॉक्टर आपको बताता है कि रोकना सुरक्षित नहीं है। तब तक दवा को नियमित रूप से ले जाना महत्वपूर्ण है। इस दवा के कुछ सामाने साइड इफेक्ट में मिचली आना, उल्टी, पेट में दर्द, अपच, सीने में जलन, भूक में कमी और डायरिया यानी की दस्त शामिल हैं। अगर आप इस दवा को दीर कालिक उपचार के लिए ले रहे हैं, तो आपका डॉक्टर नियमित रूप से अपने किड्नी फंक्षन, लिवर फंक्षन और रक्ट के घटकों की निगरानी कर सकता है। दीर कालिक उप्योग से पेट अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।